Hey everyone, this side Sumit Sharma and once again you all are very very warm welcome to this video and this series. ये सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस सीरीज़ में मैं ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाला हूँ जो जनरली सबके साथ है ये प्रॉब्लम, और वो प्रॉब्लम आप सब समझ गए होंगे, that is the problem of time management, how to manage your time. इस सीरीज़ के अंदर आप वही सारी पूरी चीज़ें सीखने वाले हैं। देखिए जनरली यूट्यूब पे जो वीडियोस होते हैं वो एक ही वीडियोस में सारी चीज़ें बता सकते हैं, बता देते हैं और प्रैक्टिकल तरीके, प्रैक्टिकल टिप्स नहीं बताते हैं कि जो हम मेथड हमें बताया गया है time management का उसको इम्प्लीमेंट कैसे करें। तो मैं आपको इम्प्लीमेंटेशन तक पहुंचाऊंगा। हर एक जो time management की टेक्निक है, जो मेथड है, उस पर आप डिटेल में कौन सी बुक पढ़ सकते हैं और उस टेक्निक को कैसे यूज़ करें, वो मैं हर टेक्निक में बताऊंगा, राइट। टेक्निक और उससे रिलेटेड बुक, राइट। तो nine popular time management methods हैं और ये मेथड्स आप कोई भी time management का कोर्स ले लीजिए, आपको उस कोर्स के अंदर यही सारी चीज़ें बताई जाएंगी। ऑल राइट, तो यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल तरीके में बात करूँगा और शुरू करते हैं इस वीडियो को। और जनरली मैं प्रेजेंटेशंस में वीडियो लाता हूँ, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, एंड इस पूरी प्लेलिस्ट को आप जाके देख सकते हैं और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप कुछ ई बुक्स चाहते हैं जो आपकी productivity को बढ़ा दें तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, जैसे कि ChatGPT e book, digital business guide, product selling guide, lead generation guide and other guides जो मैंने बनाई हैं और बहुत ही एफर्ट के बाद ये गाड़ी गाइड गाइड्स मैंने बनाई हैं, राइट। तो इन गाइड्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, सो बढ़ते हैं। पहला मेथड जो हमारा है that is called eat the frog. Eat the frog method कैसा मेथड है ये, इसके बारे में थोड़ा सा अच्छे से जानेंगे हम लोग। Eat the frog एक ऐसा मेथड है जिसमें जस्ट वन मिनट मैं थोड़ा सा अपने आप को हाँ थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, ठीक है, ताकि अच्छा एक्सपोजर आपको मिल सके। Eat the frog एक बहुत ही पॉपुलर मेथड है और सबसे पहला मेथड ये हमारा time management का। Time management देखिए, टाइम जनरली मैनेज तब नहीं हो पाता जब आपको जो इंपॉर्टेंट काम है वो डिले हो जाता है, राइट। तो Eat The Frog, जो पहली बात, Eat The Frog एक बुक भी है, Eat The Frog जो कि ब्रायन ट्रेसी ने लिखी है, और इस बुक के अंदर बताया गया है कि कैसे हम अपने टाइम को मैनेज कर सकते हैं। फिलहाल ये बुक फोकस करती है और ये टेक्निक पे बात कर लेते हैं पहले। जो टेक्निक है, इस टेक्निक का मतलब यहाँ पे किसी फ्रॉग को खाना नहीं है, जैसे फ्रॉग बना हुआ है ऐसा कोई यहाँ पे है नहीं कि फ्रॉग को खाना है आपको। <clears throat> फ्रॉग का यहाँ पे मतलब है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क, ठीक है। Start your day by tackling the most important task first thing in the morning. जब आप सुबह सुबह उठते हैं तो जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है उसे आपको पहले फिनिश करना है, पहले कंप्लीट करना है और उसके बाद आप दूसरे काम करेंगे। तो आप डिसाइड कर लीजिए कि आपका सबसे इम्पोर्टेंट काम कौन सा है, राइट। <clears throat> मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट काम ये है कि मैं सुबह सुबह उठ के वीडियोस की प्लानिंग करता हूँ कि कौन से वीडियोस बनाना है, कंटेंट रेडी करता हूँ। कंटेंट तो पहले ही से मेरा रेडी रहता है, ठीक है, <clears throat> सब कुछ एक ही दिन में नहीं करता हूँ।
तो जो सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है, जैसे मान लीजिए आज मुझे वीडियो रिकॉर्ड करना था तो मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम यही है, तो मेरे दिमाग में हमेशा फोकस बना रहेगा। और इसके लिए मैं अलग से टू डू लिस्ट भी बनाता हूँ, जिसके ज़रिए मैं अपना फोकस के साथ जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट काम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टास्क है, उसको मैं कंप्लीट कर देता हूँ, राइट। तो Eat The Frog प्रिंसिपल का मैं फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है। Eat The Frog जो मेथड है इसको आप भी फॉलो कर सकते हैं। आप अगर स्टूडेंट हैं तो भी आप फॉलो कर सकते हैं, आप एंटरप्रेन्योर हैं, स्टूडेंट हैं, टीचर हैं या कुछ भी हों, आप इस प्रिंसिपल को, आप इस मेथड को, टेक्निक को फॉलो कर सकते हैं। ओके, ये बहुत ही ब्रिलियंट माइंड्स ने ये टेक्निक दी है और अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो आपकी productivity बहुत अच्छी बढ़ जाएगी। Prioritize task based on their significance, not just their urgency. आपको चीज़ों को अरेंज करना है। मान लीजिए दिन में आप दस काम करते हैं तो आपको उनको प्रायोरिटाइज़ करना है। प्रायोरिटाइज़ का मतलब ये है कि सबसे इंपॉर्टेंट काम सबसे पहले करेंगे और उसके बाद दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम दूसरे नंबर पे, तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम तीसरे नंबर पे, ठीक है। वैसे तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम जो है एक ही होता है, वरना अगर आपके लिए कुछ काम और भी इंपॉर्टेंट है तो आप उनको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड नंबर पर रख सकते हैं। ओके, अगर आपकी टू डू लिस्ट बहुत लंबी बनती है तो टू डू लिस्ट को छोटा करने की कोशिश कीजिए, कुछ काम जो है ऑटोमेट कर दीजिए, कुछ काम डेलीगेट कर दीजिए, वो मैं बाद में आपको सिखाऊंगा अदर उसमें वीडियो में। ओके, तो आपको अर्जेंसी के हिसाब से नहीं कि ये काम जल्दी करना है और ये काम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये काम ऐसा नहीं करना है, ठीक है, आपको प्रायोरिटाइज़ करना है चीज़ों को। जब आप प्रायोरिटाइज़ करते हैं तब आपकी लाइफ बेटर हो जाती है और आप बेटर तरीके से किसी भी काम को कर सकते हैं, ठीक है। अर्जेंसी के हिसाब से कि जल्दी जल्दी इसको, इस काम को कर लेते हैं, ये आपको नहीं करना है, प्रायोरिटी के हिसाब से आपको काम करना है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। इफेक्टिव फॉर, ये किसके लिए effective? Effective for critical thinkers and procrastinators. अगर आप एक प्रोकेस्टिनेटर हैं, यानी कि आपको काम टालने की आदत है, तो आपके लिए ये इफेक्टिव मेथड है Eat The Frog. और क्रिटिकल थिंकर अगर आप हैं, ठीक है, बहुत ही क्रिटिकल थिंकिंग आप हैं, बहुत गहन विचार करते हैं, तो आप गहन विचार तब कीजिए जब आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम कंप्लीट हो जाए, राइट। जो भी रिसर्च एंड एनालिसिस है, जो भी बहुत ही डीप वर्क है, वो मैं अपना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम कंप्लीट करने के बाद ही अपना कर पाता हूँ, राइट। बिना इंपॉर्टेंट काम कंप्लीट किए, बिना फ्रॉग को खाए, Eat The Frog बिना किए मैं दूसरा कोई भी अदर काम नहीं करता। ओके, तो मैं आपको बताऊंगा अब कि ये चीज़ डिटेल में सीखने के लिए आप जो है बेस्ट बुक कौन सी पढ़ सकते हैं, राइट। मैं बेस्ट बुक जनरली प्रेफर करूंगा, राइट। और अभी आप सब देख सकते हैं थोड़ा सा अंधेरा हो गया, जस्ट वन मिनट। तो हम वापस से बाउंस बैक करते हैं, किसी भी हालत में काम नहीं रुकना चाहिए, राइट। तो ये जो बुक है, ये जो टेक्निक है, ये उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी है जो लोग क्रिटिकल थिंकर्स हैं, जो लोग प्रोकेस्टिनेटर्स हैं, जो लोग काम को टाल देते हैं या जो लोग बहुत ही बहुत ज़्यादा विचार करने के बाद, बहुत ज़्यादा सोचने के बाद काम स्टार्ट करते हैं। ऐसे लोगों के लिए ये टेक्निक बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जो लोग सोचते ही रह जाते हैं, काम नहीं कर पाते हैं, उन लोगों के लिए ये टेक्निक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप भी ऐसे पर्सन हैं तो कोई टेक्निक मत देखिए, सबसे पहले eat the frog technique use कीजिए। अगर आप काम को टालते हैं तो भी आप इस टेक्निक का यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं केवल यही दो लोग यूज़ कर सकते हैं, आप भी कुछ भी हो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
इसके लिए बेस्ट बुक मैं आपको बताने जा रहा था, दो बेस्ट बुक मैं आपको बताऊंगा। पहली, अ, पहली बुक जो है वो खुद Eat The Frog नाम से है, जो कि ब्रायन ट्रेसी ने लिखी है। ब्रायन ट्रेसी की साइकोलॉजी ऑफ सेलिंग बुक जो है वो मैंने पढ़ी है, Eat The Frog भी मैंने पढ़ी है, राइट। उसके बाद ये सारी चीज़ें बना के मैं आपके सामने ला रहा हूँ। दूसरी है the one thing by Gary Keller. Gary Keller की ये बुक द वन थिंग, ये आपको बहुत ही हाइट्स पे ले जाएगी, यानी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस अचीव करने में हेल्प करेगी गैरी केलर की ये book, right. Eat the Frog book is very best book. Uh, you can read this book for optimizing your productivity. Your productivity will definitely increase by reading this book. You must read this book for, uh, doing your most important task in the morning, right? You can do your most important task in the morning. How, when and, uh, method in detail. You can learn the method in detail, uh, by reading this book, right? आप इस ई बुक को या ई बुक बता रहा हूँ, बुक को आप अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं। दोनों किताबें आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएंगी। ओके, तो ये थी हमारे पास दो, अ, बेस्ट बुक्स और टेक्निक, राइट। ये टेक्निक मैं बहुत सालों से यूज़ कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो काम होते हैं वो दिन में ही कंप्लीट हो जाते हैं, राइट। उसके लिए मुझे एफर्ट ज़्यादा करना नहीं पड़ता। अगर आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम शुरुआत में ही कंप्लीट हो जाए, दिन की शुरुआत में, तो आप देखेंगे कि आप पूरा दिन एनर्जाइज रहेंगे, आप पूरा दिन डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे, आप पूरा दिन काम डाउन रहेंगे और पूरा दिन जो है आप उन कामों को दे सकेंगे जो काम और भी इम्पॉर्टेंट हैं, राइट। आप अपने दिन को ऑप्टिमाइज़ कर पाएंगे, दिन को प्रोडक्टाइज कर पाएंगे, दिन को प्रोडक्टिवली यूज़ कर पाएंगे जब आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम कंप्लीट हो जाता है। जनरली क्या होता है कि जब हमारा इंपॉर्टेंट काम, महत्वपूर्ण जो काम होता है वो कंप्लीट नहीं होता है पूरे दिन, तो हमारे पूरा दिन का एक स्ट्रेस टाइप का दिमाग में बन जाता है, ठीक है। उस स्ट्रेस की वजह से हमारे और दूसरे काम जो होते हैं वो कंप्लीट नहीं हो पाते हैं, ठीक है। तो अपने आप अपने हेड में, अपने दिमाग में स्ट्रेस बनने से रोकिए और Eat The Frog प्रिंसिपल को, Eat The Frog टेक्निक को यूज़ कीजिए। मैं खुद भी Eat The Frog technique use करता हूँ और इस टेक्निक को यूज़ करने की वजह से ही आज मैं, आ, बहुत ही आराम से, बहुत ही स्मूथली अपने कंटेंट को रिकॉर्ड कर पाता हूँ, कंटेंट को क्रिएट कर पाता हूँ और सारी चीज़ें मैं कर पाता हूँ, राइट। कंटेंट क्रिएट करना, एसईओ करना और जितनी भी सारी चीज़ें हैं एक कंटेंट, कंटेंट क्रिएटर और एंटरप्रेन्योर की लाइफ में जितने भी वर्क होते हैं वो बहुत ही प्रोडक्टिवली मैं कर पा रहा हूँ because of using all these 9 techniques, right. So, uh, you must use these all 9 techniques, चाहे आप किसी भी प्रोफेशन में हो, आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। Okay, so this is all about first technique. ये फर्स्ट टेक्निक के बारे में था। आप और भी 9 टेक्निक्स के बारे में जानेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। ओके, तो इस पूरी वीडियोस की प्लेलिस्ट में आप बने रहें, राइट। और प्लेलिस्ट आप शेयर कर सकते हैं किसी से भी। Well, thank you for watching this video and this video is very important and if you haven't subscribe my channel please do subscribe and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.